बर्मा तेरा बेटा कहीं दिखाई नहीं दे रहा इस्कूल गया है आता ही होगा अलो आ गया बेटा इस्कूल से आ गया? नहीं अभी थोड़ी देर बाद आऊंगा अभी स्कूल में हूँ अभे आतो गया जब पता है पूछ क्यों रहे हो बेटा ये पडोस के सरमाजी है और ये उनकी बेटी काजल तो मैं क्या करूँ अंकल को नमस्ते बोल नमस्ते अंकल, नमस्ते बेटा, नमस्ते आंटी बेटा ये आंटी नहीं, मेरी बेटी है नमस्ते काजल, नमस्ते मम्मी, नमस्ते मेरा बेटा नमस्ते पापा, नमस्ते कुट्टा क्या बकवास कर रहा है, कुट्टे को कोई नमस्ते बोलता है क्या कुट्टा इंसान नहीं होता अबै कुट्टा जानवर होता है तो मम्मी और आपकी जब लड़ाई होती है, मम्मी आपको कुट्टा क्यों कहती है तू क्या खड़ी है, जा इधर से क्यों जाओ मैं, यहाँ पर खड़ी रहूंगी सर्मा जी वो बर्मा, सबके घर का यही हाल है, तू घबरा मत बेटा जल्दी कपड़े बदल, फिर खाना खाएगा खाने में क्या बना है, दाल और चावल नहीं, मुझे लेकपीस खाना है किसका लेकपीस बेटा? मुर्गा भैस बकरी जिसका लेकपीस मिल जाए बेटा अभी किसी का लेकपीस नहीं है तो काजल का लेकपीस खिला दो मजाग कर रहा हूं साम को मेरे बेटे के लिए लेकपीस लेके आना कहा से लाओ लेक पीस, रोज-रोज मेरे पास इतने पैसे नहीं है, घर में जो है वो खा साले को रोज-रोज लेक पीस चाहिए अगर लेक पीस लेके आए, तो ठीक है, वरना तुम्हारे लेक का पीस बना के खिलाऊंगी बरमा, भावी जी बड़ी खतरनाख है, आपसे किसी ने पूछा बेटा लेक पीस साम को खा लेना, अभी सेप खा ले, मुझे नहीं खाना, तो केला खा ले नहीं, तो संतरा खा ले, नहीं बिल्कुल बाप पर गया है, लगता है चपल ही खाएगा तु मेरे पीछे क्यों पड़ी है, जाए धर से, क्यों जाओ, क्यों जाओ खेट से उठा कर नहीं लाए हो, साधी करके इस घर में आई हूँ, समझे बर्मा, तेरी घर में कोई खास इज़्जत नहीं है, मेरे बीबी और बच्चे तो मुझे देख के थर-थर-थर-थर कापते हैं कोई नहीं कापता, जूट क्यों बोल रहे हो बेटा चुपकर, बेज़्जती कराएगी क्या भावी जी, लगता है आप अपने पती से खुस नहीं हो चेहरे पर थोड़ी इसमाइल लाया करो इतनी भी इसमाइल की जरूरत नहीं, कि मूँ फढ़ जाए भावी जी, नाराज क्यों होती हो गुस्सा करने से सरीर पतला और कमजोर हो जाता है तुम्हारी बीबी की तरह मोटी भैस नहीं बनना मुझे मैं पतली ही ठीक हूँ, पडोसी हो पडोसी की तरह रहो ये फिरी का ग्यान बाटने की जरूरत नहीं है अच्छा बर्मा, मैं चलता हूँ अरे अंकल इतनी जल्दी क्या है, थोड़ा और बेच जती होने दो बर्मा, तेरा बेटा मुझे बिलकुल पसंद नहीं लेकिन मुझे आपकी बेटी बहुत पसंद है बेटी, चल उठ, यहाँ से चल कहा जा रहे हो अंकल? अरे अपने घर अपने ही घर क्यों, दूसरों के घर क्यों नहीं? देख कम बोल कम बोलने के पैसे दोगे? देख मेरा, दिमाग मत खराब कर इसका मतलब आपका दिमाग ठीक है हाँ, हाँ, मेरा दिमाग ठीक है तो घर क्यों जा रहे हो, बेटो नहीं बैठना मुझे तो आए क्यों? मेरा दिमाग खराब हो गया था जो मैं यहां आ गया लेकिन अभी तो आपने बोला आपका दिमाग ठीक है? देख मुझे जाने दे कहा जाने दू? घर? किसके घर? अरे सर्मा रुक! अरे सर्मा रुक! गया? पापा मैं आ रही हूँ! अरे काजल तो तो रुक जा